हेलो दोस्तों, मैं हूं Geekman और स्वागत करता हूं आपके इस वीडियो में, जहां पे दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं the Syska economy one hundred power bank का जो दोस्तों रिव्यू करने वाले हैं। तो सबसे पहले जो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में जो है इसका अनबॉक्सिंग करूंगा, उसके बाद जो मैं आपको इसका फुल रिव्यू करके दिखाऊंगा और उसके बाद जो है इस प्राइस रेंज में जो दूसरी पावर बैंक है उनके साथ जो है क्विक कंपैरिजन भी करके इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी से जो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों जो मैं आपको इस पावर बैंक की प्राइस बता देता हूँ। तो दोस्तों इस पावर बैंक की जो प्राइस है वो सेवन हंड्रेड से एट हंड्रेड रुपीज़ के बीच में रहती है और आप शायद किसी भी ऑनलाइन शॉपिंग साइट से खरीद सकते हैं, लेकिन जो फ्लिपकार्ट है उसको डिस्काउंट प्राइस में बेच रही है तो आप वहाँ देख सकते हो। उसकी लिंक जो है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पर दी है। अगर आपको इसकी अवेलेबिलिटी और लोवेस्ट प्राइस चेक करनी है तो आप मेरी website Geekman dot in पर जाके भी चेक कर सकते हैं और जिसकी लिंक जो है मैंने नीचे दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दी है, तो ज़रूर चेक करिएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों जल्दी से जो मैं अब इसको अनबॉक्स कर देता हूँ और यहाँ पे आप ऊपर की साइड देख सकते हो कि हमारी पावर बैंक दिख जाती है और इस पावर बैंक के साथ जो पैकेजिंग मिलता है दोस्तों बहुत अच्छा पैकेजिंग मिलता है। पीछे की साइड देख सकते हो तो आपको यहाँ पे Specification दिख जाएगा, इस पावर बैंक के जो भी फीचर्स है वो भी आपको दिख जाएगा और और भी बहुत सारी चीज़ें लिखी है यहाँ पे बॉक्स के पीछे, तो ज़रूर देख लीजिएगा दोस्तों। तो चलिए जल्दी से जो इसको अनबॉक्स करता हूँ। तो देखते हैं यहाँ पे अंदर की साइड जो हमें यहाँ पे एक यूज़र मैन्यूअल मिलता है, एक वारंटी कार्ड मिलता है और एक हमें माइक्रो यू एस बी केबल भी इस पावर बैंक के साथ मिलता है जो कि काफ़ी डिसेंट क्वालिटी का है। तो दोस्तों अब इस पावर बैंक की मैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो दोस्तों इस पावर बैंक की जो डिज़ाइन है आप देख सकते हैं कि ब्लैक एंड रेड कलर में पावर बैंक बहुत ही अच्छा दिखता है। और यहाँ पे और एक कलर अवेलेबल है इस पावर बैंक का, वो है ग्रे एंड वाइट कलर, तो आप वो भी खरीद सकते हैं। लेकिन ये जो रेड एंड ब्लैक कलर है वो मतलब काफ़ी अच्छा दिखता है, इसलिए मैंने ये ख़रीदा है। और यहाँ पे ऊपर की साइड देख सकते हो दोस्तों को, यहाँ पे दोनों साइड जो है डिज़ाइन जो दी गई है इस पावर बैंक की वो टेक्सचर डिज़ाइन है और आप इसको मतलब टच करेंगे तो आपको मतलब मैट फिनिश जैसा मतलब फील आएगा, तो काफ़ी अच्छा है। मतलब इसी वजह से इस पावर बैंक को एक बहुत ही अच्छा लुक मिलता है। और अगर आपके हाथ में मतलब ये आप रखोगे पावर बैंक तो भी जो है आपको मतलब एकदम कंफर्ट फील आएगा। उस वजह से बहुत ही अच्छी तरह डिज़ाइन किया है। यहाँ पे दोनों साइड जो है वो भी यहाँ पे मतलब एकदम स्क्वायर टाइप में डिज़ाइन में इसको टेक्सचर किया गया है। तो ये मतलब मेरे हिसाब से डिज़ाइन वाइज ये पावर बैंक बहुत ही अच्छा दिखता है दोस्तों। और बिल्ड क्वालिटी की बात करें दोस्तों तो बिल्ड क्वालिटी भी इस पावर बैंक की बहुत अच्छी है। मतलब हाथ में आते ही फील आ जाता है कि मतलब काफ़ी अच्छा बिल्ड क्वालिटी है जो इस पावर बैंक का वो मिलता है। और डिज़ाइन बहुत अच्छा लगा दोस्तों मुझे इस पावर बैंक का। यहाँ पे आप ऊपर की साइड देखें तो यहाँ पे दोस्तों पूरा खाली है, सिर्फ नीचे एक सिस्का का लोगो दिया, जो भी डिज़ाइन की वजह से वो लोगो ज़्यादा दिखता नहीं है, तो वो एक अच्छी बात है। यहाँ पे ब्रांड पे फोकसिंग ज़्यादा नहीं किया सिस्का ने। पीछे की साइड देखोगे दोस्तों तो आपको यहाँ पे I S rating दिया गया है, थोड़ी सी Specification लिखी गई है। नीचे की साइड पूरा एम्प्टी है, इस साइड भी पूरा एम्प्टी। इस साइड देखोगे दोस्तों तो आपको यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट दिया गया है जो आप किसी भी नॉर्मल एंड्रॉयड चार्जर से आप जो इसको चार्ज कर सकते हैं। और वहीं पास में जो है दोस्तों यहाँ पे चार इंडिकेटर लाइट दी गई है।
और ऊपर की साइड से दोस्तों जो हम यहाँ पे दो आउटपुट पोर्ट मिल जाते हैं, यू एस बी, एक वन एम्पीयर, एक टू पॉइंट वन एम्पीयर, उसके लेबल भी वहाँ पे लिखे गए हैं। तो ऑल ओवर जो पावर बैंक दोस्तों बहुत अच्छा दिखता है। और हाँ दोस्तों, यहाँ पे एक खास बात यह है कि यहाँ पे पावर ऑन ऑफ बटन नहीं दिया, लेकिन इसमें एक बहुत अच्छा फीचर है कि अगर आपको इस पावर बैंक का रिमाइनिंग पावर चेक करना है या कितना पावर आपकी पावर बैंक में बचा वो चेक करना है, तो दोस्तों जस्ट इसको आप हैंड में होल्ड कीजिए और इसको शेक कीजिए, तो ऑटोमेटिकली जो पावर बैंक जो आपको पावर दिखाने लगे बहुत अच्छी बात। फिर जो है ऑटोमेटिक जो है वो कुछ चार से पाँच सेकंड के बाद जो है ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। तो अब बात करते हैं दोस्तों इसकी परफॉर्मेंस के बारे में। तो दोस्तों मैं यही कहूँगा कि मुझे इस पावर बैंक का परफॉर्मेंस जो है मतलब ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं लगा। अगर आपको मतलब ज़्यादा बैटरी बैकअप चाहिए तो ये पावर बैंक आपके लिए नहीं है, क्योंकि इस पावर बैंक जो है ten thousand M H capacity के साथ आता है और हमें इसमें से मिलता है सिर्फ सेवन थाउजेंड। मैंने दो तीन दिन इस पावर बैंक को चेक किया, लेकिन सेवन थाउजेंड एम एच से ज़्यादा जो है इसमें बैकअप नहीं मिल रहा है। जनरली जो भी पावर बैंक होता है, कोई भी पावर बैंक हो, तो उसमें कम से कम हमें अस्सी परसेंट जो ऑल पावर होता है, मतलब जितनी कैपेसिटी बताई जाती है उससे जो अस्सी परसेंट जो कैपेसिटी हमें मिलनी चाहिए, लेकिन इस पावर बैंक में जो है उससे भी कम मिलती है। तो सेवन थाउजेंड मिलती है, तो मतलब आपका थ्री थाउजेंड एम एच का जो फ़ोन रहा उसको सिर्फ ये पावर बैंक सिर्फ दो बार चार्ज कर पाएगा। तो थोड़ी सी जो यहाँ पे कैपेसिटी कम है इस पावर बैंक की, क्योंकि दूसरी जो पावर बैंक से इस प्राइस में है इसके साथ, तो उसमें थोड़ी हमें ज़्यादा कैपेसिटी मिलती है। लेकिन इस पावर बैंक का जो है डिज़ाइन दोस्तों बहुत अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, तो वो ही एक, एक एडवांटेज इस पावर बैंक का, बाकी मतलब कुछ नहीं है। और दोस्तों मैंने एक और एक नोटिस किया है इसमें डिसएडवांटेज पोर्ट कि आप अगर इसमें फिटनेस ट्रैकर चार्ज करना चाहते हैं तो आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे कोई पावर ऑन ऑफ बटन नहीं है। तो उसके वजह से जो ऑटोमेटिकली जो मैंने एम आई बैंड चेक किया और लेनोवो का जो फिटनेस बैंड है वो चेक किया, बट ऑटोमेटिक जो है वो डिस्कनेक्ट हो जाता है इस पावर बैंक के साथ। तो ये एक डिसएडवांटेज है इस पावर बैंक का। और दोस्तों तो यहाँ पे जो वन एम्पीयर टू एम्पीयर का जो पोर्ट मिलता है, अगर आप इससे चार्ज करने जाते हैं तो उसका टाइमिंग भी मैं आपको बता देता हूँ कि अगर टू पॉइंट वन एम्पीयर से अगर आप फ़ोन चार्ज करते हैं तो आपका थ्री थाउजेंड एम एच का जो फ़ोन है उसको जो है ये तकरीबन दो घंटे के अंदर जो है दो घंटे के टाइम में जो है आपको चार्ज करके दे देगा। अगर वन एम्पीयर के साथ अगर आपका थ्री थाउजेंड एम एच का फ़ोन चार्ज करते हैं तो आपका कम से कम दो घंटा और ऊपर दो घंटा और टेन मिनट्स टेन या ट्वेंटी मिनट्स के अंदर जो आपका ये फ़ोन इजीली पावर बैंक से चार्ज हो जाएगा। और आपको अगर इसको फुल चार्ज करना है इस पावर बैंक को तो आपको कम से कम सात घंटे तक इसको चार्ज करना पड़ेगा। अगर आपके पास कोई टर्बो चार्जर या कोई एडवांस चार्जर है तो ये टाइम जो है थोड़ा सा कम हो जाएगा। और इस पावर बैंक के साथ दोस्तों जो हमें बहुत मतलब दूसरे जो फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि इसमें I T protection मिलता है, हमें ओवर चार्जिंग और डिस्चार्जिंग जो प्रोटेक्शन मिलता है, तो वो भी इस पावर बैंक का जो एक एडवांटेज है। तो फाइनल वर्ड दोस्तों मैं यही कहूँगा कि अगर आपको ये पावर बैंक ख़रीदना है, अगर आपको मतलब एक अच्छी गुड लुकिंग पावर बैंक चाहिए, अच्छी बिल्ड क्वालिटी वाली पावर बैंक चाहिए और एकदम मतलब ऐसी पावर बैंक चाहिए जो आपको ईजिली मतलब आप अपने हाथ में होल्ड कर सके या लाइट वेट पावर बैंक चाहिए, तो आप ये पावर बैंक खरीद सकते हैं। लेकिन अगर आपको मतलब बहुत अच्छा बैटरी बैकअप चाहिए चाहिए तो ये पावर बैंक जो आपके लिए नहीं है, क्योंकि इसका बैटरी बैकअप बहुत कम है।
और दूसरा, अगर आपको ये कोई डिस्काउंट प्राइस में मिल जाए, जैसे मैंने अभी ये फ्लिपकार्ट के सेल में इसको ख़रीदा था तो मुझे फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में ये पावर बैंक पड़ा। तो ऐसी कोई डील में अगर आपको ये पावर बैंक मिल जाए तो ये वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है, तो आप इसको ज़रूर ख़रीद सकते हैं। लेकिन अगर आपको मतलब ज़्यादा कैपेसिटी चाहिए तो मैं सजेस्ट करता हूँ कि आपको Ambrane P one three one zero करना चाहिए, जो कि ज़्यादा प्राइस में कोई डिफरेंट नहीं है, दो टू हंड्रेड रुपीज़ तक का डिफरेंट है। तो ये आप ख़रीद सकते हैं क्योंकि इसमें तेरह हज़ार एम एच की कैपेसिटी है, तो हमें दस हज़ार तक जो है इसमें कैपेसिटी मिल जाती है। तो एक बहुत अच्छा पावर बैंक है, लेकिन जो है इसकी डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी मतलब उतनी खास नहीं है इस पावर बैंक की। तो आप सोच सकते हैं अगर आपको पसंद आता है, अगर आपको डिसाइड करना होगा कि आपको क्या चाहिए, मतलब ज़्यादा बैटरी बैकअप चाहिए या डिज़ाइन अच्छी चाहिए। अगर डिज़ाइन अच्छी चाहिए तो और एक ऑप्शन है आपके पास, वो है Intex I T P B eleven के, जिनकी डिज़ाइन भी बहुत अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है और बैटरी बैकअप भी मैं बोलूँगा कि बहुत अच्छा है, क्योंकि एट्टी परसेंट जो किसी भी पावर बैंक में मिलना चाहिए उतना ही Intex I T में मिल सकता है। तो वो भी आप देख सकते हैं, इसके भी जो वीडियोस जो है मैंने अपलोड किए हैं यूट्यूब में, तो आप ज़रूर देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हो सके तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में मैं ऐसे बहुत सारे गैजेट का जो अनबॉक्सिंग रिव्यूज़ जो मैं आपके लिए लेके आने वाला हूँ। और दोस्तों अगर आपका कोई क्वेश्चन या फीडबैक हो इस पावर बैंक के रिलेटेड या फिर मेरे चैनल के लिए कोई फीडबैक हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट में लिखिएगा। और दोस्तों इस पावर बैंक का जो है मैं गिव अवे भी करने वाला हूं, तो उसका भी जो लिंक है नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो ज़रूर दोस्तों पार्टिसिपेट कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मैं फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए।